अरे ज्योति, कहाँ मर गई बहू?
हाँ जी मम्मी जी।
ज्योति, तेरी मम्मी ने मेरा सूट नहीं भेजा? अरे करवा चौथ पे सास का सूट तो सबसे ज़रूरी होता है भेजना, और वही भूल गई तेरी माँ।
अरे मम्मी जी, कोरियर से वो कितना सामान भेजते, उन्होंने साथ में चेक तो भेजा है कि अगर कोई भी सामान आपको कम लगे तो खुद से ले लेना।
तो ज्योति तो व्रत रखेगी, जब कथा करेगी तो वही चेक मनस देना बस तू।
अरे मम्मी, आपको कैसा सूट चाहिए? मैं ला देता हूँ आपको सूट।
रहने दे रहने दे, जोरू का गुलाम। सुबह से लगा है इसकी चाकरी करने, रसोई में इसके पीछे पीछे सारे काम करवाता है इसके साथ।
मम्मी जी, कल ज्योति ने व्रत रखना है तो बेचारी ने पानी भी नहीं पीना तो थक जाएगी, तो इसीलिए मैं आज ही निपटवा रहा हूँ इसके साथ घर के काम, कल थकेगी नहीं बेचारी।
हाँ हाँ ये महारानी ने तो अनोखा व्रत रखना है। तेरी माँ ने तो कभी करवा चौथ का व्रत ही नहीं रखा। करवा चौथ पे तेरी माँ तो लोटे भर भर के पानी पीती है। जा यहाँ से तू, ये सास बहू की बात है, हम खुद कर लेंगे।
चलो ठीक है मम्मी, मैं अपने दोस्तों से मिल के आता हूँ।
ज्योति, तेरी माँ ने तो तुझे सारी उम्र देना था और तेरा इतना बढ़िया सूट भेज दिया। अरे तेरे से अच्छा होना चाहिए था सास का सूट, तुझे तो पूरी उम्र देना ही है। अरे मुझे क्या रोज रोज देना है उन्होंने सूट?
अरे अंजलि तू?
हाँ भैया, कैसे हो आप?
मैं तो ठीक हूँ अंजलि, तू बता। तू ना बहुत सही टाइम पे आई है।
बढ़िया। वो कैसे?
मम्मी बहुत ज़्यादा गुस्से में है, उनका गुस्सा सिर्फ तू ही शांत कर सकती है।
अच्छा, क्या बात हो गई भैया?
वो तो अंजलि मेरे ससुराल से ना सामान थोड़ा कम आया है, तो इसीलिए मम्मी गुस्से में है।
अच्छा।
चल जा तू देख मम्मी को।
हाँ कोई बात नहीं भैया।
पहला त्योहार है, पहले त्योहार पे तो तेरी माँ बेटी से ऊपर उसकी सास को रखती।
मम्मी, क्या बात है मम्मी, समधियों का माल दोनों हाथों से बटोर रहे हो?
कैसा माल, ये देख क्या भेजा है इसकी मम्मी ने। ये एक ज्योति का सूट है, ये एक आशू का सूट है, और ना तेरे पापा के कपड़े, ना तेरे कपड़े, ना कुछ और। और ये मिठाई तो, मिठाई के ये देख ले दो डिब्बे हैं, क्या बांटूं इसमें से और क्या घर पे रखूं। अरे पहला त्योहार तो ढंग से देना चाहिए था।
अच्छा मम्मी, जाओ भाभी, आप मेरे लिए पानी लेकर आओ।
जहाँ तक मम्मी मुझे याद है, मेरा जब पहला करवा चौथ था तो मेरी सास की और मेरी साड़ी के अलावा आपने कुछ भी नहीं दिया था। पर अब भाभी के मायके से तो फिर भी इतना कुछ आया है मम्मी।
अरे बैठ, ये देख, इतने महंगे महंगे तो इसके ऊपर टैग लगवा रखे हैं, ये देख। और मुझे तो लगता है कि ये किसी संडे बाजार से उठा के कपड़े दे दिए हैं, टैग लगवा लिए होंगे किसी दुकान से।
अरे मम्मी आप ऐसे क्यों बोल रहे हो? अगर भाभी सुन लेंगे तो उनको कितना बुरा लगेगा।
अरे सुनने दे, सुनती है तो मुझे क्या डर है किसी का?
अरे क्या मम्मी आप भी।
तेरी चाची का आया था सुबह फोन, उनकी बहू का बायना आया है, देख के ना आंखें फट जाती हैं आंखें। अब तेरी चाची सिर ऊंचा करके घूमेगी मोहल्ले में, और मैं क्या दिखाऊंगी बता, क्या दिखाऊंगी मैं? मेरी तो नाक कट गई ना।
नाक कैसे कट गई मम्मी? तब नहीं आपकी नाक कटी थी, या फिर मेरे ससुराल वालों की नाक कटी थी जब आपने सिर्फ दो साड़ियां भेजी थी पहले करवे पर। आपने तो मम्मी रवि तक का सूट नहीं भेजा था।
अरे तेरी शादी में सब कुछ तो दिया था एक ही बार में, फिर त्योहारों की क्या बात रहेगी।
मेरी सास ना मम्मी वैसे भी आपकी जैसी नहीं है, उन्होंने कभी भी आपकी किसी दी हुई चीज में मीन मेख नहीं निकाला। और रही बात चाची की, चाची की नाक तो मम्मी वैसे भी कटी हुई है उनकी बहू के व्यवहार की वजह से। चाची की बहू में तो बिल्कुल भी लाज शर्म नहीं है, कोई संस्कार नहीं है उसमें। चाची आपके पास कितनी बार आकर रोई हैं अपनी बहू के व्यवहार की वजह से। पर मेरी भाभी, मेरी भाभी तो मम्मी लाखों में एक है। और मेरी भाभी का व्यवहार तो इतना अच्छा है, पूरे मोहल्ले में क्या पूरी दुनिया में सबसे निराली है मेरी भाभी। और मम्मी आपको तो भाभी के मायके वालों के दिए हुए संस्कारों पर गर्व करना चाहिए। और मम्मी ये then लेन का क्या है, क्या ये दो चार चीजों से आपका घर भर जाएगा?
बिल्कुल सही कह रही है अंजलि तू, ये दो चार चीज़ों से ना घर नहीं भरता। घर तो भर जाता है जब बहू के संस्कार अच्छे होते हैं, जो बहू के मायके वाले संस्कार देते हैं ना बहू को, बेटी अपनी को, तो यदि वो संस्कार अच्छे वाली बहू घर में आती है ना तो वैसे भी घर भर जाता है। तो बस मैं तो आपसे यही कहूँगी कि ये जो त्यौहार चल रहे हैं ना, इनको व्यापार मत बनाइए। तो लेने देने को लेकर अपनी बहू को परेशान मत कीजिए। तो करवा चौथ का त्यौहार आ रहा है, बहुत सारे लोगों में रिवाज होता है कि बहू के मायके से सामान आता है, सास का सूट भी आता है। तो रिक्वेस्ट है कि बहू व्रत रख रही है आपके बेटे के लिए, तो आपका बेटा भी वो सूट लेके आ सकता है। तो आप लोगों को हमारी ये छोटी सी स्टोरी कैसी लगी? अच्छी लगी तो इसे शेयर ज़रूर कर देना। और जो नए लोग हमारी स्टोरी देख रहे हैं, ऐसी ही और स्टोरी देखने के लिए Manchanda Family Vlog और अंजलि मनचंदा को फॉलो कर लें। और पंजाबी स्टोरी देखने के लिए मिस्टर एंड मिसिज मनचंदा को फॉलो कर लीजिए। बाय।